आज हम बनाएंगे हलवाई स्पेशल मिक्स वेज, जो खाने में तो लाजवाब होगी ही और साथ में इसमें दो ऐसे इंग्रेडिएंट डालेंगे जो सिर्फ हलवाई डालते हैं, तो आज आपको उसके बारे में भी बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। Welcome to eat with tasty bite. तो सबसे पहले हम सब्जियां देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक हरी शिमला मिर्च ली है जिसको मोटे-मोटे चंक्स में मैंने कट कर लिया है। बड़े-बड़े टुकड़ों में काटना है क्योंकि जब हम इसको बनाएंगे तो ब-, तो ये थोड़ी सी श्रिंक हो जाएगी। एक मैंने लार्ज साइज़ की कैरेट ली थी, उसको भी मोटा-मोटा कट कर लिया है। कुछ बीन्स लिए थे, उसको भी एक इंच के टुकड़ों में कट कर लिया है। एक छोटा गोभी का फूल लिया था, उसको भी मोटे टुकड़ों में कट किया है। दो मैंने आलू लिए थे और हाफ़ कप मैंने मटर ली है। अब सबसे पहले मैंने एक बाउल में पानी ले लिया है रूम टेम्परेचर पे और उस पर वन टीस्पून मैंने सॉल्ट ऐड करा है और दो पिंच के करीब मैंने उसमें हल्दी ऐड करी है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम अपनी गोभियों को सोक होके होने के लिए रख देंगे, जिससे अगर इसमें किसी तरीके के जर्म्स हैं, कोई कीड़े हैं तो वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएंगे। तो बस इसको साइड में रख देंगे सोक होने के लिए कम से कम पंद्रह मिनट के लिए। तब तक हम बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन बड़ी साइज़ की हरी मिर्च ली थी और करीब दो इंच मैंने अदरक का टुकड़ा लिया था। इसको हम अच्छे से कूट लेंगे। आप चाहें तो ग्राइंडर में एक पेस्ट भी बना सकते हैं, लेकिन जो कुटे हुए मसालों का टेस्ट होता है वो एक अलग ही आता है। तो यहाँ पे हमारा हरी मिर्ची और अदरक भी अच्छे से कूट गया है। देखिए इसमें कितना जूस निकला है अदरक का और मिर्ची का। तो ये रेडी हो चुका है, इसको हम साइड में रख देंगे। अब जो पानी था जिसमें हमने भिगाया था अपनी गोभी को, उसको हम ड्रेन कर देंगे और फिर इसको फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे करीब मैंने दो कप ऑयल ले लिया है क्योंकि सब्जियों को हम डीप फ्राई करेंगे और उसमें एक एक करके गोभी को फ्राई कर लेंगे। जब गोभी में हल्का सा कलर आने लग जाएगा तो हम इसको निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। तो यहाँ पे हमारी गोभियाँ रेडी हो चुकी हैं। अब इस पे हम अपने आलू को फ्राई कर लेंगे। आलू भी जब गोल्डन होने लग जाएंगे तो इनको भी हम निकाल के साइड में रख लेंगे। आप सोच रहे होंगे सारी सब्जियां जब फ्राई ही करनी है तो एक बार में क्यों नहीं कर लेते, क्योंकि हर सब्ज़ी का जो फ्राई होने का टाइम है वो अलग-अलग होता है, इसलिए सबको अलग-अलग करेंगे। तो अब मैंने इसमें कैरेट ऐड कर दिया है। कैरेट भी दो से तीन मिनट में फ्राई हो जाएंगी और इसको भी हम निकाल के अलग रख लेंगे। जैसे ही इसमें हल्का सा कलर आने लग जाएगा और ये थोड़ी सी श्रिंक होने लग जाएंगी, अपना शेप चेंज करने लग जाएंगी, बस उस स्टेज में हम इनको निकाल के बाहर कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी कैरेट भी हो गई है। बीन्स को भी बस एक से डेढ़ मिनट ही लगेंगे। आपने सब्जियों को हाई फ्लेम में करना है, मीडियम हाई फ्लेम में, लो फ्लेम में नहीं करना है, वरना वो सॉफ्ट हो जाएंगी और स्वैगी हो जाएंगी। तो बस इसको निकाल के हम साइड में रख लेंगे। और अब मैंने इसमें शिमला मिर्च ऐड कर दिया है और साथ में एक लार्ज साइज़ के अनियन के पेटल्स मैंने निकाल लिए थे, वो भी साथ में ऐड कर दिया है, क्योंकि इन दोनों सब्जियों को पकने में एक ही टाइम लगता है, करीब डेढ़ से दो मिनट में ये हो जाएंगी। अब उसी पैन से मैंने ऑयल को कम कर लिया है और उसमें कुछ खड़े गरम मसाले डाले, जिसमें हाफ टी स्पून ज़ीरा, कुछ पेपर कॉर्न और दो हरी इलायची थी। जैसे एक मसाले चटकने लग जाएंगे, मैंने यहाँ पे दो लार्ज साइज़ के टमाटो की प्यूरी ऐड कर दी है। इसको आराम से पकाएंगे चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम में, जब तक कि टमाटो पूरी तरह से पक नहीं जाएगा।
और ये ऑयल सेपरेट नहीं करने लग जाएगा, तब तक आपने इसको पकाना है। जैसे ही ये सेपरेट हो जाएगा ऑयल तो इस पर हम अपना जो हरा मसाला हमने कूट के रखा था वो ऐड कर देंगे, यानी हरी मिर्च और अदरक को ऐड कर देंगे। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यहीं पे पॉज करके पहले वीडियो को लाइक करें, फिर उसके बाद आगे की पूरी रेसिपी देखें। जब तक कि मसाला हमारा पक रहा है, हम पाउडर मसाला देख लेंगे। तो यहाँ पे वन टीस्पून मैंने इसमें ज़ीरा ऐड करा है, दो टीस्पून मैंने इसमें Kashmiri red chilli powder add करा है, वन एंड हाफ़ टी स्पून इसमें धनिया का पाउडर ऐड करा है। इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वन फोर टी स्पून मैंने इसमें हल्दी ऐड करी है। सारे पाउडर मसालों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिसमें इसमें किसी तरीके का कोई लम्स नहीं हो, कोई गांठ नहीं हो। और वन टीस्पून मैंने इसमें तीखी लाल मिर्च ऐड करी है और थोड़ा सा करीब दो टेबल स्पून के करीब हम इसमें वाटर ऐड कर देंगे और इसका एक पेस्ट सा बना लेंगे। तो अच्छे से आपने इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है, जिससे हमारे जो पाउडर मसाले हैं वो थोड़े से फूल जाएंगे तो अच्छा सा फ्लेवर देंगे। One and half teaspoon taste के अकॉर्डिंग आपने सॉल्ट ऐड करना है। तो इसको भी मिक्स कर लेंगे हम इसी के साथ और मसालों को हम साइड में रख देंगे। अब चलते हैं, देखते हैं कि हमारा टमाटो और ग्रीन चिली और जिंजर का पेस्ट पक गया है या नहीं। तो ये पूरी तरह से पक चुका है, मसाला काफ़ी कम हो चुका है जो वाटर था। तो अब इस स्टेज में हम इसमें जो हमने पाउडर मसाले घोल के रखे थे वो ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे इसको और लो फ्लेम में दो से तीन मिनट तक चलाते हुए पकाएंगे, जिससे ये भी पूरी तरह से पक जाए और ऑयल सेपरेट हो जाए। यहाँ पे मैंने छः से सात काजू लिए थे, काजुओं को मैंने अच्छे से भिगा दिया था दो से तीन घंटे के लिए नॉर्मल वाटर में और फिर इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। तो यहाँ पे उसको भी ऐड कर देंगे और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। कंटिन्यू चलाते रहना है, वरना काजू पैन में चिपकने लग जाता है। गैस की फ्लेम को मीडियम लो रखना है आपने और करीब चार से पाँच टेबल स्पून इसमें हम पानी ऐड कर देंगे, जिससे हमारा काजू का पेस्ट पैन में चिपकेगा नहीं। और इसको लो फ्लेम में आपने तीन से चार मिनट के लिए पकाना है, जब तक कि हमारा काजू पूरी तरह से पक नहीं जाता और ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। अब यहाँ पे मैंने अपनी सारी मिक्स वेज जो फ्राई करके रखी थी वो इस पर ऐड कर दी है और सबसे लास्ट में मैंने इसमें ऐड किया है मटर। मटर को हमने फ्राई नहीं किया था क्योंकि ये फ्रेश मटर है, तो बहुत ही आसानी से ये पक जाएंगी। और जो ख़ास इंग्रेडिएंट की मैं बात कर रही थी और वो यहाँ पे ऐड कर रहे हैं, तो यहाँ पे मैंने करीब दो table spoon tomato sauce add करा है और one teaspoon green chilli sauce add करा है। अब आप सोच रहे होंगे ये मिक्स वेज में ये कब से पड़ने लगा, तो जी हाँ, हलवाई ये ज़रूर डालते हैं, इससे ही उनकी सब्ज़ी में एक अलग सा टैंगी टेस्ट और फ्लेवर बनता है। तो आप एक बार इस दो इंग्रेडिएंट्स को ज़रूर ऐड करके देखिएगा, आपकी रेसिपी नेक्स्ट लेवल पे टेस्ट में पहुंच जाएगी। तो बस कवर करके हाफ़ कप मैंने वाटर ऐड कर दिया और कवर करके इसको टेंडर होने तक पकाएंगे। वैसे सब्जियां फ्राई हैं तो ये बहुत जल्दी टेंडर हो जाएंगी, तो आपने मीडियम लो फ्लेम में इसको ठंडा होने तक पकाना है। अब वन टीस्पून इसमें मैं चाट मसाला ऐड कर रही हूँ, इसको थोड़ा सा और चटकारेदार बनाने के लिए।
और वन टीस्पून मैंने इसमें क्रश की हुई कस्तूरी मेथी ऐड कर दी है। हमारी सब्ज़ी पूरी तरह से बन के रेडी हो चुकी है और कुछ फ्रेश हरी धनिया चॉप करके ऐड कर दिए। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और यहाँ पे हमारी मज़ेदार सी मिक्स वेज बन के रेडी हो चुकी है, जिसको आप घर में एंजॉय करिए। पूड़ी पराठे या चपाती के साथ, राइस के साथ, जैसे भी आपका मन करे, बिल्कुल हलवाइयों वाला टेस्ट देगा आपको। तो I hope viewers आपको मेरा ये एफर्ट पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।